FM Rainbow FM Rainbow 102.6 अगर आप law पढ़ना चाहते हैं, आप वकालत की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आज का ये जो एक घंटा है, एक घंटे से तोड़े से मिनट कम जो है, वो आप की लिए dedicated है, और अगर आपके मन में इससे जोए कोई भी सवाल है, आप प्लान कर रहे हैं कि आप law की पढ़ाई करना चाहते हैं, या फिर मुझे कहां से करनी चाहिए, कैसे तैयारी करनी चाहिए, ऐसा कोई भी अगर आपके मन में सवाल हैं दोस्तों, तो भई कहां जाना है, आपको यहीं रहना है, हमारे साथ ही रहना है, और हमारे साथ आज चुड़े हैं हमारे एक्सपर्ट संजी कु और अगर आप सोच रहे हैं, confused हैं, ये नहीं वो, तो भई, आपको ये decision लेने की जो सारी clarity है, वो यहाँ पर हमारी guest देने वाले हैं. सर एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे studio में. बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं बहुत excited हूँ, आपके सवाल लोगों के जवाब देने के लिए, और खास तोर से ऐसे जो लोग, जो law को as a profession adopt करना चाहते हैं, उनकी queries के जवाब देने के लिए. सो दोस्तों, आप आपको क्या करना है, आपको बता देते हैं, आपको हमें call करना है, हमारा number है 18000111026, यह है वो toll-free number जहां पर आप भारत में कहीं से भी call कर सकते हैं, और directly हमारे expert से अपना सवाल पूछ सकते हैं, नोट करें number एक बार फिर 18000111026, इस number पर आप call कर सकते हैं, और यही नहीं, अगर आप एक और number चाहें, जिस पर आप हमसे जुड सकते हैं, तो आपको बता दे, कि हमारा number है 011, और उसके बाद आपको dial करना है 23421080, 23421080, या फिर 23421090, देखें न, कितने options आपको दे दी हैं आपर, तीन numbers है, जिन पर आप हमसे connect हो सकते हैं, और हमार एक्सपर्ट से live बात कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी वज़ा से कोई और दोस्त बात करें, और आपकी phone line, जो है, वो materialize, phone call materialize नहीं हो रही है, not to worry, आप अपना सवाल बे जिजक हमें भेजें, type करें, R-A-I-N-Rain, space दीचे, अपना सवाल लिखती है, अपना नाम जरूर mention की और फिर आपने उसे भीज़ देना है, 53010 पर, राइड नाव आपके लिए ये track, and then lots and lots of questions and answers, right here on Rainbow. तू मान जाओ, अब लोट आओ, तू मान जाओ, अब लोट आओ, इतना भी गुशा ठीक नहीं, छोड़े दे All right, that was a lovely, lovely beginning to our program, जिसका नाम है, Helpline, और Movie में शायद किसी का गुशा जाइस था, इसी लिए ये गीर जो है वो बना, लेकिन यहां आपका गुशा बिलकुल जो है, वो मैं होने नहीं दूंगे आपको, Because I'm going to take all your calls, और दोस्तों एक आप से दरख्वास थे, कि जब आप हमें कॉल करें, तो पीछे जो रेडियो की वॉल्यूम है ना, उसको बिलकुल बंद करतें, होता क्या है, आप जब हमें कॉल करते हैं, हमें रेडियो सुनाई देता है, आप नहीं सुनाई देते हैं, राइ तो इस नमबर एक बार फिर नोट करें, एक आठ शुन्य शुन्य एक एक शुन्य दो छे, और अगर आप इस नमबर पर कनेक्ट ना हो पाएं, तो हमारे दूसरे नमबर नोट करें, 011-2342-1080 और 2342-1090 आज बाचीत होने वाली है कि अगर आप लौ को अपना करियर बनाना चाहते हैं, आप एक लॉयर बनना चाहते हैं, तो किस तरीके से आपको इस प्लान को अप्रोच करना है, और यह सारी जानकारी जो इससे जुड़ी हुई है वो आपको देंगे हमारे आज के एक्सपर्ट Sanjay Kumar Chadhaji, जो कि एक प्राक्सिंग लॉयर है सुप्रीम कोर्ट में, और यहाँ पर पहले कॉलर भी Sanjay जी, पहले न से बात करते हैं, और फिर आपसे और बात्चित करते हैं, बिलकुल, हलो, हलो, नमशकार, सागर बोरे, राइट, जी माम, अहाँ, वेलकम तो दे प्रोग्रम, अपना सवाल पूछे सागे, जी माम, मेरा क्वेशन यह था कि, अफ्र ग्रेजुएशन, हम लॉयर में कैसे अपना करियर बना सकते हैं, और सेकेंड क्वेशन इस, आर दे रेनी शॉट टर्म कोर्स इंगर लॉयर अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है, जैसा आपने बत कर रहे, वह वाली universities में भी होगा, हर university में locka course है, एक तो यह बात होगई, उसके admission के parameter फर्क होते हैं, जैसे Delhi University में एक admission लेना है, तो उसके लिए एक entrance test होता है, कहीं और की universities के अपने अपने parameters होते हैं, उन के आधार पे वो करते हैं, दूसरा सवाल है कि short term course कोई भी नहीं होत so course का नाम कुछ अगर LLB course LLB that is only a one fit जी हाँ एक ही LLB करने के बाद आपके पास काफी सारे avenues खुल जाएंगे उन avenues को आप देख सकते हैं कि आप उनमें काम करें ठीके सागर, nice talking to you thank you so much अच्छा से यहाँ से सागर के question से ही मैं क्यू लेती हूं और आपसे पुछती हूं कि यह तो graduation कर रहे हैं लेकिन बहुत से ऐसे candidates हैं जो अभी school में पढ़ाई कर रहे हैं 11 standard में जाने वाले हैं तो कोई specific subject combination रहती है अगर वो future में law करने का already decide कर चुके हैं क्या वो sciences लें, commerce लें या arts लें अगर उनको law का निर्धारित कर दिया है तो मेरे ख्याल से उनको arts वाले subjects लेने चाहिए और commerce और subject वो ले सकते हैं even science वाले students या commerce वाले students भी law के लिए जा सकते हैं लेकिन उनकी तैयारी अगर वो arts लेते हैं तो उनको पर pressure कम होगा तो वो परिपकता के साथ मजबूती के साथ अपने इस exam की तैयारी कर सका तो आप कहते हैं कि अगर अभी तक आपके हाथ में है ये decision तो आपको humanity चाहिए लेना benefit रहेगा लेकिन जहां तक मैं जानती हूँ sir आप एक commerce student जी हम हैं, मैंने commerce किया है जी, बट मेरा उस वक्त मैंने decide नहीं किया था कि मैं law करूँगा जी, जब मैंने तो उसके बाद तो दोस्तों यहां पर आप समझ सकते हैं कि अगर आप कोई और stream already choose कर चुके हैं and now you decide to do law, तो ऐसे में ऐसी कोई आप पे बाधा नहीं है कि आप अगर commerce या science के student हैं तो आप आगे चलके law की पढ़ाई नहीं कर सकते हैं so that is one clarity sir जो में को यहां पर मिली, एक और चीज़ आप से पूछना चाहूंगे कि बहुत एक generic term हम use करते हैं law लेकिन अगर हम you know ध्यान से देखें तो law के बहुत सारे streams हैं, अलग अलग तरीके का law है, please उसके बारे में थोड़ा सा बताएं, बिल्कु ठीक आपने फरमाया, law जो है वो LLB की degree है, वो उसको हम law कहते हैं, जैसे ही जैसे हम मैं सागर के सवाल का जवाद दे रहा था, तो भी मैंने बताया था कि law करने के बाद, आपके अपने avenues खूल जाते हैं, law करने के बायावाद, आप law की practice भी कर सकते हैं, जहां पर different courts हैं, tribunals हैं, उनमें आप law की practice कर सकते हैं, अब उसमें भी आपको divide हो जाते हैं, आप civil law की practice कर रहे हैं, आप criminal law की practice कर रहे हैं, कौन सा आपको, मन को भाता है जो law का subject, उसके cases करते हैं, एक ही हो सकता है, और उसके बाद कई सारे avenues हैं, judiciary में आप जा सकते हैं, government pleader बन सकते हैं, सरकार की तरफ से, सरकार के बहुत बले cases होते हैं, बहुत सारे cases होते हैं, उनको plea drop कर सकते हैं, corporate law अगर आप कर रहे हैं, तो companyों में काम कर सकते हैं, corporate law के साथ CS का combination लेके, हर company की requirement है, कि उसके वहाँ पर एक company secretary हो, और उसके साथ अगर वो lawyer भी है, तो एक added advantage होते हैं, तो ये कौन सा ब्रांच हुआ सर, अगर company secretary, company, corporate laws, corporate laws, लेकिन इन सब को करने के साथ साथ, जरूरी और सबसे एहम बात है, कि आपको law के degree करनी है, वहाँ पर आप subject को choose क कर सकते हैं, क्योंकि जब आप law के degree करते हैं, तो आपको जैसे मैं एक example देता हूँ, Delhi University से अगर आप law कर रहे हैं, तो आपको 30 examination pass करने होते हैं, total 6 semester में, हर semester में 5 exam होते हैं, तो अब उन में 30 subject नहीं है, law के बहुत subject हैं, तो आप select करते हैं, कि हम ये subject लेंगे, fundamentally constitution law, criminal law, contract act, ज उनको तो लिया ही जाएगा, इसके बाद आपको कुछ एक subject selective होना पड़ता है, तो उस वक्त आप corporate law की तरफ, लेकिन फिर भी, जो law करने के बाद ही मुझे ऐसा लगता है, कि आपको ये decide करने हैं, जो शायद उसको उसके लिए suitable बनाती हैं, या फिर इतना suited नहीं रखती है तो क्या law की अगर बात की जाए, वकालत की बात की जाए, तो कोई ऐसे personality traits हैं, अगर मुझे में हैं, तो I am a sure candidate for law. दीखे, निश्यत तोर पे कुछ एक चीजें तो बहुत महत्पून हैं ही, एक तो व्यक्ति विशेश जो काम करने वाला है, जो बच्चा law करना चाहरा है, उसके अंदर एक बहुत important बात है, कि उसको पढ़ाई काफी पढ़ता से करनी पढ़ेगी, files, documentation, इन सब में रुची ह अगर मेरा money नहीं है कि मैंने पढ़ना नहीं है बिल्कुल, तब law करूँगा तो बिल्कुल मत करिये, क्योंकि ये पढ़ाई, जीवन परियतना आपको पढ़ते रहना पढ़ेगा, अपने आपको नए laws के हिसाब से परिपक बनाना पढ़ेगा, मजबूत बनाना पढ़ेग जो भी हम कुछ भी होता है, वो कागज में होता है, लिखा जाता है, तो आपको अगर लिखने और पढ़ने का ही शौक नहीं है, तो law मत करियेगा, क्योंकि हम नए भावी lawyerों से बात कर रहा हूं, तो इसलिए मैं उनको ये संदेश देरा हूँ, पैने ही एक advice दे रहा हूँ This is very important, one has to really slog a lot, one has to study a lot, there are no shortcuts, shortcut तो किसी भी क्रेटर में नहीं है, आप यहाँ बैटी हुई है, कितनी महनत की है या आप जानती है, तो दोस्तों, बहुत ही realistic picture आपको यहाँ दी जा रही है, और अगर आप भी law करने में इच्छुक हैं, आप इस course को as a career pursue करना जाते हैं, so today is your forum, आप हमें call कर सकते हैं, हमारे expert से बास कर सकते हैं, और यह है संजे कुमार चर्दा जी, जो की Supreme Court के practicing lawyer है, so who better than him to tell you कि क्या on-ground realities हैं, इस course से जुड़ी हुई, नमबर एक पार फिर आपके लिए दोहरा देती हुँ, 18000 111026, इस पर आप हमें call कर सकते हैं, और उनके साथ ज बेनिया में बेनिया में सोने आ, बैरिया में, बैरिया में सोड़े आ, यू ना जाने, यू ना जाने, सोगवारा करके मैं तेरी जोगण हो गईया, कार विच्छोगण हो गईया, मैं तेरी जोगण हो गईया, कार विच्छोगण हो गईया, मैं तेरी जोगण हो गईया, कार विच्छोगण हो गईया, मैं तेरी जोगण हो गईया, कार विच्छोगण हो गईया, पर रहां परियांबे जोगन, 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 जोगन हो गयाँ आडे जोगन, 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 जोगन हो गयाँ आडे यही सारी जानकारी आपको यहां दी जा रहे है और एक सार कॉलर जो है हमारे सार जुड़े हुए है all the way from Haryana चरण जी है इंसे बात करने की कोश़श करते हैं हलो आप यूपी से कॉल करें स्वागत है अपका अपना सवाल पूछे हमें यह पूज़ा है तो यह लोगा कहरे रही थे कहरे मन पॉर्स ग्रेजिट कर लिया मगर हमकर कोई पता नहीं चलते को कि हमकर सिंपल फॉन आते हैं सबसे बड़ा अच्छी एक सवाल इनों ने पूछा कि कोई एज लिमिट है नहीं कोई एज लिमिट नहीं कोई एज लिमिट है और सबसे बड़ी बात है कि आप किसी भी एज में यू शुड हैव ग्राजुएशन की डिग्री होनी चाहिए उसके बाद आप किसी भी लाउ कॉलेज में एड्मिशन लेके लाउ को परस्यू कर सकते हैं मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे रिटायर्ड अधिकारी हैं रिटायर्ड लोग हैं जो लाउ करते हैं उसके बाद लाउ को परस्यू करते हैं कोई रिटार्मेंट की एज नहीं है लोग में तो कितनी बढ़िया बात है ना तो इसलिए आप अगर लोग और लोग में करियर की जहां तक बात है आपके जैसा आपने बताया अखबार भी नहीं आती लोग का सबसे बड़ा करियर तो होता लोग की प्रेक्टिस करना यानि कि जो नयाले है आपके सबसे पास वाला जो कोट है वहाँ पे जाके आप प्रेक्टिस कर सकते हैं वहाँ पे एक किसी सीनियर एड़ुकेट को जोईन कर लीजी उनके साथ थोड़े समय तक सीखिए और उसके बाद अपना कर सकते हैं करियर वहीं पे प्रेक्टिस का कर यह भी किया जा सकता है हैं तीन चार लोग कॉलेज हैं आपके पास किसी के हाला समय होती है कितना खर्जा हो जाता है क्या बात है आप एक के बाद एक सटीक सवाल पूछ रहे हैं जो हमने सोचे थे देखे जहां तक मेरे जवाब सुनी है आप जहां तक प्रश्ण है फीस का देखिए जो सरकारी जो लोग के कॉलेजिस हैं वहाँ पे काफी ही सस्ती फीस होती है और जो प्राइवेट इंस्टिट्ट सब खुले हैं पिछले कुछ वर्शों से भारत में वहाँ पे फीस निश्चित तोर पे जादा होती क्योंकि वो लोग ऐसा कहा जाता है कि थोड़ी सो विधाएं जादा देते हैं लेकिन मैं ऐसा समझता हूँ कि सरकारी महाविद्ध द्यालेहों में भी बहुत बढ़िया लॉक के कॉर्सिस करवाए जाते हैं और खास्तोर से युनिवरस्टी इस तर पे तमाम जो कॉलिजेज हैं वो शात्रवर्तियों का भी उन्होंने प्रवधान किया है स्कॉलर्शिप्स दे रहा हैं तो आपको सरकारी कॉलिजेज की कोई कमी नहीं है बहुत सारे सरकारी महाविद्ध द्याले हैं जो आपके हरिद्वार में आप कह रहे हैं आप हरिद्वार में खुद आप जाके चले जाए ये युनिवर्सटी में, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा, मेरे खाल से, एक या दो law colleges वहाँ पे हैं. चारण जी, थैंक यू सो मच फर कॉलिंग और बहुत सारे सवाल इनों ने पूछ डाले और बहुत ही relevant questions थे, इन फाक्ट यहाँ पर आपसे सर पूछना चाहूंगी संजशी की, आपने इनको गाइड किया कि बहुत सारी उनिवर्सटी जो हैं, government universities, they are offering law, और ऐसी जगह पर जो fee structure है, वो बहुत subsidized होता है, reasonable होता है, लेकिन अगर हम private universities की बात करें, तो वहाँ पर cost structure is pretty heavy, तो एक सवाल की, चूज कैसे किया जाए, कि यह जो college है, जो इस degree को offer कर रहा है, वो मानिता प्राप्त है, कि यह से join करना चाहिए, कि नहीं, और दूसरी बात, जो fee structure है, वो किस तर पूर्ण है, हमने पिछले एक दशक में ये भी देखा, दस सालों में पिछले ये देखा, कि कुछ एक institute जो है, वो de-recognize हुए है, तो ये, जब आप admission लेने कहीं जाते हैं, तो आपको सबसे एहम बात है, ये देखना है, कि bar council of India ने इस particular institute को recognize किया हुआ है, कि नहीं, यहां से किये गए, courses को, जो वहां की जो bar council है, वो recognize करती है कि नहीं, उसके बाद आप उस private institute में admission लेजे, और इसके अलावा, जो पूरे देश की सभी universities, almost all universities are now giving courses in law, law has become very very, you know, sought for course these days, absolutely, absolutely, और यहां पर sir, एक caller है, इनसे बात कर लेते, before the call drops, hello, hello, जी दोस्त, नमस्कार, अपना नाम बताए, मैं मेरा नाम जोगंदर है, मैं जोगंदर है, मैं जोगंदर जी, आपका सवाल क्या है, जोगंदर जी, मेरा सवाल है, कि हम 12th के बाद का law की डिगरी कर सकते हैं, बि उसमें सबसे एहम जो है, वो है national law institutes है, national law universities है, रादर, पूरे भारत में तकरीबन 24 या 23 national law institutes है, जो की national law universities है, जो की सिर्फ law की universities है, वो बहुत important है, इस वक्त पूरे देश में उनकी बानिता है, और काफी sought for है, महां पे बहुत भीड रहती है admissions की, उसके लिए वो लोग ए सारे इन 24 के 24 या 23 के 23, except Delhi का जो institute है, वो अपना अलग से करवाता है, और जो बाकी institute है, national NLUs, उनका टेस्ट एक ही होता है, उसको CLAT का टेस्ट कहते हैं, उसमें आप जाएं, common law admission test उसको कहते हैं, CLAT, और ये प्राया मई में इसका exam होता है, तो उससे पहले आप internet पे जाके इ कैसे उसका form भरना है, और इसके अलावा जो बाकी institutes हैं, वो अपना भी उनका criteria है, कई CLATS के marks को ही criteria बना के, उसको मानेता दे के लेते हैं, लेकिन ये exam जो है as such, वो सिर्फ NLUs के लिए ही है, अभी recently इसी साल से, 2019 से, पहली बार से इंदरप्रस्त उनिवस्टी जो हमारे Delhi क institutes हैं, उन्होंनों भी इस CLATS के exam को मानेता दिया और उसी को follow करने लग गए है, ओके जोगिंदर जी, I hope आपके सवाल का आपको जवाब मिल क्या होगा, जल्दी से पूछिए, मुझे इसका जानकारी नहीं है, दोस्तिया, online आप चेक कर सकते हैं, I'm sure आपको इसकी information मिल जा जाएगी, thank you, thank you for calling, अच्छा सेर, यहाँ पर जैसे आपने इनको CLAT की परीक्षा की बात बताई, आपने कहा कि कुछ और, जो है, exams वो भी conduct किये जादे हैं, अलग-अलग institutes के, मेरे को दो-तीन, अभी मेरे जहन में आरे हैं, उनका नाम लेता हूँ, जैसे कि, Symboices Law College है, उ हमारे Noida में है, एक Puna में और एक Hyderabad में, उसका वो एक combined test करते हैं, इसे प्रकार जैसे Noida में, M.A.T. Law School है, वो अपना, तो तरह तरह की institutes हैं, जैसा कि, यह सब private institutes हैं, और, but recognized by government है, लेकिन अगर हमें ऐसी कोई परीक्षा देनी है, तो क्या कोई ऐसा पाठेक्रम है, इंग्जाम होता है, वो 200 नंबरों का इंग्जाम होता है, उसमें 200 marks का इंग्जाम होता है, और 5 subject होते हैं, English, GK, Maths, Reasoning and Law, यह 5 subjects हैं, इसके सवालात उनसे पूछे जाते हैं, और यहाँ पर बड़ा careful होना होता है, जो भी चात्र इसको दे रहा है, उसको यह देखना होता ह जितना अच्छा आपका score होगा, उतने ही अच्छे NLU में या अच्छे institute में, आपकी आपकी अनुसार उसको, admission आपको मिलेगा, आपके scores के basis में होता है, अच्छा सर, एक और सवाल यहाँ पर हमारे शोता का आया है, वो आप से पूछना चाहते हैं कि, जब मैं रूफान है आपकी biology के student हैं और first year college में हैं, कहते हैं sir, क्या इसके बाद मैं eligible हूँ to do law? जैसा हमने कारिकरम के शुरवात में भी बताया था, कि eligibility सिर्फ graduation है, जाए वो B.S.C. है, B.A. है, या किसी भी field पे अगर आप एक recognized university से graduate हैं, तो आप तीन वर्ष का जो course है, तीन साल का जो course होता है, उसको कर सकते हैं, और देश के किसी भी institute से कर सकते हैं, आप Delhi University, अगर हैं, तो दिल्ली विश्वे दियाले से कर सकते हैं, आप कोचीन में हैं, तो कोचीन में हैं, तो कोचीन में हैं दियाले से कर सकते हैं, तो हर university आपको इस course को provide करती है, ये तीन साल का है, after graduation, और जैसा अभी वो जम्मू किसे जोगेंदर बहुत रहे थे, उनको आपने बताया जोगेंदर बताया हैं, तो कोशिश करते हैं, एक और कॉलर से हम जुड़ पाएं, हलो, हलो, नमशकार, अपने नाम बताये है, जी मैं मैं अर्चना बोल रहे हुं है आने से, बोली आजना, क्या सवाल है आपका? जी मैं जाना चाहते हूं कि प्रश्टू के बाद जो फाइवियर्स का कोर्स है तो उनकी लिए एज कितनी है अगर कोई गया पाता है तो आपको उसका एक्स्प्लिनेशन देना होता है और एक्जेक्ट एज लिमिट आपको जरूर प्रोस्पेक्टर्स में देखनी पड़ेग मुझे उसका गयान नहीं है उसमें जो एज लिमिट है वो है 21 साल मिनिममम एज लिमिट है उपर की एज लिमिट नहीं है एक और सवाल जो 21 साल लॉयर बनने के बाद ट्रेक्टिस करने की एज है और ग्रेजुएशन है आपकी तो कोई नहीं है किसी भी एज में आप 60 साल के तो भी कर सकते हैं, 25 साल के तो भी कर सकते हैं, 75 साल के तब भी कर सकते हैं, जब आप चाहिए अब बस graduation के degree होनी चाहिए आपके पास जी जी बिल्कुल after graduation तीन साल का है जो course है तैंक यू दोस, एक सवाल संजी जी यहां पे लेते हैं, और यह जो सवाल है हमारे एक दोस्त नितिन का आया है आपसे पूछते हैं, कि sir, after doing a degree in law, मेरे पास किस-किस तरह की job opportunities हैं अगर मैं खुद अपनी practice नहीं करना चाहता हूँ देखिए, सबसे बड़ा तो अपना practice करने का है अगर वो नहीं करना चाहते हैं तो मेरे खहल से judiciary एक बहुत अच्छा option है, अगर आप judiciary भी नहीं करना चाहते हैं, तो आपके पास option है, आप corporate law firms हैं, उनमें काम कर सकते हैं, आपके पास एक और, तमाम जितने भी company'ा हैं, उनको lawyers रखने होते हैं, उनके यहां legal department, जितनी बड़ी company होगी, उतने ज़्यादा वहाँ पे legal department में lawyers होंगे, बड़े-बड़े bankों में insurance companies में, हर जगा पे lawyers की आफ्रकता होती है, तो वहाँ पे आप ऐसे law officer join कर सकते हैं, इवन हमने देखा कि private जो firms हैं, private sector में भी lawyers की as a law officer in the private sector, किसी कोई भी संस्था जब बड़ी होती है, तो उनके कुछ disputes होते हैं, उनको निप्टारा करने के लिए, वो अपने offices में lawyers को nuked करते हैं, तो वो भी नौकरियां बहुत हैं, और मेरे को ऐसा लगता है, कि बहुत बड़ी संख्या में lawyers के लिए opportunities हैं, तो दोस्त, आपके सवाल का जवाब यहां आपको मिल गया, फिलहाल लेते हैं, छोटा सा commercial break, और लोटते हैं कुछ और सवालों और जवाबों के साथ, और हमारी phone call जो है वो बेट कर रही है, so we'll take the next caller after this short break, सुनते रहिए helpline He has a dog, he won't be lonesome And the doggy will have a good home We love your pets FM Rainbow FM Rainbow 102.6 All righty, welcome back, आप सुन रहे हैं Helpline और आज बात कर रहे हैं हम Sanjay Kumar Chadhaji, who's right here live in our studios और बात हो रही है about law as a career और यहां पर सर दो callers बेताबी से इंतसार कर रहे हैं If I might say so, इनसे बात करते हैं Hello Hello ma'am जी, नमशकार, अपना नाम बताएं मैं मेरा नाम सवारती है जी मैं अर्दवार से उतराखन Okay सवाल और मैं जजज बनना चाहती हूँ मैं तरल के बात है यदि में पांस साल का कोस्ट करना चाहूँ तो इसकी फीज कितना होगी सर जजज बनना चाहती है, future जजज से बात हो रही है बहुत अच्छा और एक और मैं इनकी बात का जवाब देने से पहले ये कहना चाहूँगा कि अभी एक नया दौर देखा है हमने कि अब बहुत सारी जो महिलाएं हैं वो भी लीगल फील्ड में आ रहे हैं और ये बहुत इंकारेजिंग है, जजज बहुत बन रही है महिलाएं और जो कि बहुत स्वागत ही होगी है और जहां तक इनका प्रश्ण है, देखे आपके अलग-अलग different colleges हैं हर college की fees वही निर्धारित करते हैं और अनिशर तोर पे उसका निर्धारिन करने का कोई criteria होगा उसके आधार पे तो वो मैं आपको यहां पर बता नहीं सकता, आपको खुद वो चेक करना पड़ेगा, Google पे आप चेक कर सकते हैं चीक है दोग्स उत्राखंड में कौन सी best university है? best कौन सी है बई यह बतातीज़ उत्राखंड में कई सारे हैं, वहाँ पे देहरादून में खासतोर से पांच-छे institutes हैं और इसके अलबा कुमाईयू युनिवस्टी है, गड़वाल युनिवस्टी है, इन तमाम युनिवस्टी में भी इसका मुझे पूरा संग्यान है, मुझे मालूम है, ठीक है थोड़ा साप effort कीजिए, जी बोलिए, पांस साल का कोर्स के बाद जैसा अभी आपने बताया, आप जुडिशिरी में जाना चाहती है, कोर्स करने के बाद आप eligible हो जाती है, जुडिशिरी का exam लिखने के लिए, और उसके लिए आपको उस exam के हिसाब से अपनी तैयारी करनी है, उस परिक्षा को पास करना है, और उसके बाद आप देश की सेवा कर सकती है, जी जी बेस्ट अफ लग, आपकी dreams जो हैं, वो बिलकुल साकार हो, ओके, तांक यू, और सिर एक और caller है, इनसे भी बात करते हैं Hello, All right, I think we have dropped the call, और ये एक बहुत ही वरिट पेरंट थे, और इनका सवाल सर ये था, कि इनके जो बच्चा है, उसने इंटर में ड्रॉप किया है, I think clear नहीं कर पाए हूँ है, और इसके बाद अब वो लॉग परस्यू करना चाहते हैं, पहली बात, क्या ये एक पॉसिबिलि जाएए, देखे, स्ट्रीम चेंज का तो कोई इतना बड़ा बहत तो नहीं है, क्योंकि किसी भी हर स्ट्रीम को allowed है, लॉग करना है, तो ये अचाहए वो arts की स्ट्रीम से हो, या science स्ट्रीम से हो, या commerce की स्ट्रीम से हो, तीनों स्ट्रीम के लोग लॉग कर सकते हैं, तो उसक साल का अगर drop भी हो गया ये जाके और law कर सकते हैं law का klat की परिक्षा दीजिए या भिन भिन विध्याले जो है जो different different institutes हैं वहाँ के जो नियम है और जो वहाँ के जो exams है उनको पास करके वहाँ admission लीजिए पास साल का course कर सकते हैं और अगर ये चाहें तीन साल का पहले एक graduation कर लें उसके बाद पुना तीन साल का law का course कर सकते हैं अपने पास के सबसे पास के विश्विध्याले से और सर एक और call यहां blink कर रही है कोशिश करते हैं इसे बात हो पाए हलो हलो जी दोस्त रेडियो के आवाज प्लीज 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 बन कर दें और अपना सवाल पूछे पूछे कि मेरा नाम सबा है दोस्त को सबाल किया है आपका जी मुझे को कुन सा कूरस करना है अगर आप law करना चाहती हैं फिर तो हम आपको जबाब दे सकते हैं नहीं तो आपको वेट करना होगा अगले सोंबार का नहीं मैं हाँ मुझे एसिस्टेंट इंटरस्ट है जो करने लिए ओके तो फिर आप सर गाइड कीजें प्लीज अगर ये ग्रेजुएशन के फिर्स्ट इयर में है तब इनको अभी दो साल रुकना पड़ेगा अपना ग्रेजुएशन कम्प्लीट करने के बाद इनको लोव में अड्मिशन लेना पड़ेगा और उसके बाद तीन साल का विश्वे द्याले से कोर्स करने के बाद ये एक हमारे साथ जुड़ा हुआ है कि law is a very dangerous career जब आप बात करते हैं कि आपको कभी-कभी ऐसी judgments देनी पड़ती है कि शाहिद वो दूसरी party को please ना करें तो एक factor रहता है कि क्या ये career girls के लिए suitable है ये सवाल बहुत बार हम से पूछा जाता है दो सवाल अपके है पहला सवाल कि क्य ये बहुत dangerous बिलकुल नहीं बलकि मैं ये कहूँगा कि ये एक बहुत ही जिसे कहना चाहिए मेरे पास शब नहीं मिल रहा है मुझे कितना लोगों की आप मदद कर सकते हैं अगर आप lawyer हैं तो मेरे को ऐसा लगता है कि ये social evils को मिटाने के लिए आपको एक वरदान के तोर प का निप्टारा करके उन में मदद करके उनको कर सकते हैं पहला सवाल और दूसरा जो आपने पूछा कि क्या महिलाओं के लिए ये जैसा अभी है मैं दो मिनिट पहले भी आप से बता रहा है कि अब बड़ी से बड़ी संख्या में महिलाएं और यंग लड़कियां इस profession को ज profession से जोड़ रही है आपको जानके बहुत खुशी होगी कि हमारे supreme court में भी महिला judges भी आपॉइंट हो गई है पहले से हैं पहले भी रही है ऐसा नहीं है लेकिन अभी भी पिछले साल भी हमारे supreme court के judge बनी है और high court पे और तमाम ख्षेत्रों में महिलाओं ने बहुत तेजी स आई है और जूड़ी है राइट सो भई यह एक मित तो यहां पर बस्त हो गया हूँ और definitely बिलकुल घवराने की जरूरत नहीं है irrespective of gender यह एक बहुत ही अच्छा career option है and you are most welcome to do the right kind of course and join it. फिलहाल यहां पर आपके लिए एक प्यारा सा गीत लेकर आई हूँ आप इसको enjoy कीजिए फिर लोटते हैं कुछ और सवालों के साथ आप सुन रहे हैं प्रोग्राम हेलप लाइन तक है जाना हरकत्रा बोल रहा मैलड़ जाना मैलड़ जाना है लगु में एक चिंगरी सबने चुन तक है जाना हरकत्रा बोल रहा आपना यह फ्यार अपनों को बातने के लिए अपनी खुशियां जग में पहलाने के लिए तुछे देखा तो ये जाना सानम वेल्कम बैक दोस्तों आप सुन रही हैं हेल्प लाइन और यहां पर इकॉलर सर जुड़े हैं इनसे बात कर लेते हैं इनके सवाल का जबाब देते हैं हलो जी दोस्त गुरीवनिंग जल्दी से अपना सवाल जो है वो पूछ ले मैं मेरा मैं रमा संकर पाल बोला हूँ और मैं हाई स्कूल से कि जेटी बोर्समें में है मेरा हाई स्कूल है अब मैं प्लस्टू के बाद मैं डलाव दी प्रयारी करना जाता हूँ देखे जहां तक बात है आप बिल्कुर सही समय पे फोन कर रहे हैं अभी आपके पास दो साल है एक इसके एंटरिंस टेस्ट होता है एनल यू नैशनल लॉज यूनिवरस्टीज हैं 24 भारत में उन तमाम का एक ही कंबाइन टेस्ट होता है जिसको हम कहते हैं Common Law Admission Test उसको आप भरिये एक्जाम वो एक्जाम दीजे उसमें पाँच सब्जेक्ट होते हैं 200 मार्क्स का परिक्षा होती है उसको अच्छी तरह से पास करिए और फिर पाँच साल का ये सबसे अच्छे इंस्ट्यूट हैं ये सब के सब जितने भी है देखें फीस हर महाविध्याले में वेरी करती है वो आपको उनका प्रोस्पेक्टर्स देखना पड़ेगा या उनकी वेबसाइट पे चले जाईए और वहाँ पे उस चीज को देख लीजे क्या चीज वेबसाइट प्रोस्पेक्टर्स देख में फश्वीध्याले में। अपने आप सर्च करिए ये सब के सब जितने भी इंस्ट्ट्यूट हैं ये बहुत अच्छे हैं और आपको मजबूती से और बहुत परिपक्ता से पढ़ाई करनी है आप जरूर चेयर नित होंगे यह आपको वहीं पर यह कंप्यूटर पर एक्जाम होता है एक ही साथ में वह आपको यह सारी सूचना है सारी चीजें कंप्यूटर आना जरूरी है यह से ग्जाम के लिए लेकिन कंप्यूटर का आने का मतलब यह नहीं है कि आप अगर नहीं भी आता तो भी आप दे सकते हैं आप हैंडीकैप हैं और बलकि मुझे यह बताते हुए आप तो Judiciary में भी जा सकते हैं, आजकल Judiciary में भी हमने देखा है, कि Handicap बच्चे आते हैं, और वो अच्छे काम कर रहे हैं। चीकर दोस्त, best of luck, best of luck. और सर, यहाँ पर एक और caller हैं, देखते हैं, अगर इन्होंने इंतिजार किया है. Hello? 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 Okay, so we have a problem here, sir, लेकिन यह जो सवाल है, thankfully मैंने नोट कर लिया था, तो आप से पूछ लेते हैं, यह सवाल था हमारे दोस्त का, रमा शंकर जी का, जिनका जो बच्चा है, वो CBSE की परीक्षा जो है, वो दे रहा है, कहते हैं कि क्या CBSE की परीक्षा से कोई year advantage मिलता है, अगर ल लॉक करते हैं, तो छे साल का समय लगता है, अगर आप CBSE 12 कर लेते हैं, और उसके बाद आप आके, जो है, क्लैट का एकजायम या और पात साल का लॉक करते हैं, तब आपको सिर्फ 5 साल लगते हैं, लॉक करते हैं, तो एक साल के advantage तब ही है, जब आप बार्वी के बाद sessions होते हैं while admissions बिल्कुल हर विश्व इध्याले के देखिए ये अपने नियम है कई जहां तक बात है दिल्ली विश्व इध्याले की मैं फिर से पुरा आजाता हूं क्योंकि दिल्ली विश्व इध्याले का ये अनुमनस स्वूम है तो देखें दिल्ली विश्व इध्याले में एक बहुत चोटी सी परसेंटेज में रिखाल एक या दो परतिशत सीटें जो हैंडीकैप बच्चों के लिए तो ये बाकी विश्व इध्याले में भी होगा और उन निश्चित तोर पे उनको उसका लाब मिलेगा इस रिजवेशन का राइट दोस्तो तो एक छोटा सा कमेर्शल ब्रेक लेते हैं और चितना भी समय हमारे पास अभी बाकी है कोशिश करते हैं कि कुछ और कॉल्स उसमें ले पाए सुनते रहे हैं हेल्प लाइन कुछ गाने को दिल करता है कुछ लफजों से कह जाने कुछी करता है वेल्कम बैक दोस्तो आप सुन रहे हैं हेल्प लाइन और सर्च समय बहुत कम हमारे पास यहां बचा है चलते चलते हमारी जो दोस्त इसके लिए प्रिपेर कर रहे हैं उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे दिखिए सबसे पहले के अब ये फील्ड बहुत बहुत सौट फॉर फील्ड है और काफी कॉम्पिटिशन है आप लोग बड़ी मेहनत से शिद्दत के साथ अपने जो कॉर्सेज हैं उनका टागेट को फॉलो करिए और जिससे कि आप बहतरीन से बहतरीन मार्क्स लेके आएं और आपको अच्छे से अच्छा इंस्टिटूट मिले जहां पर आपका एडमिशन हो और उसके बाद आप लोग की डिग्री हासल करने के बाद आपके पास बहुत सारे वे नियूज हैं अगर आप मेहनत करने को त क्यार बहुत